नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका upsc adda247 पे। देखिए, यूएस के जो फेडरल रिजर्व बैंक है उसने अपनी जो रेट है वो हाइक कर दी है। अब ऐसे में अमेरिका के इस कदम से भारत में महंगाई बढ़ने वाली है, ऐसा कहा जा रहा है। और देखिए, भारत की ही बात नहीं है, पूरे विश्व में एक तरह से जो इन्फ्लेशन है वो हमें देखने को मिलेगा। वो हमें पता नहीं चलेगा, लेकिन फिर भी हमें यदि हम डेटाज को देखेंगे उस समय तो हमें पता चलेगा कि महंगाई किस स्तर पे पहुंच चुकी है। तो अमेरिका के इस एक कदम से पूरे वर्ल्ड में महंगाई बढ़ने वाली है। डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में काफ़ी अच्छे से। यहाँ पर आप न्यूज़ भी देख सकते हैं, federal hikes its benchmarks interest rate by 0.75 percentage point, the biggest increase since 1994। तो 1994 के बाद में एक तरह से काफ़ी बड़ा इंक्रीजमेंट हमें देखने को मिला है इस फेडरल रिजर्व बैंक रेट में, जो कि 0.75% है। तो इसको सिंपल भाषा में समझने की कोशिश करते हैं, इसे प्रेजेंट करता हूं मैं। मेरा नाम है सौरभ स्वामी और यहाँ पर आप जो न्यूज़ है, पर्टिकुलर जो न्यूज़ है उसको समझने के लिए एग्जाम्पल आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए, जैसे भारत में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, वैसे ही अमेरिका में सेंट्रल बैंक फेडरल रिजर्व है, मतलब central bank of federal reserve है। अब आपने हाल ही में खबरों में ये पढ़ा भी होगा कि महंगाई पर काबू पाने के लिए आरबीआई ने रेपो रेट को बढ़ा दिया। और देखिए, रेपो रेट क्या है? रेपो रेट एक तरह से एक वो रेट ऑफ इंटरेस्ट है जिस पर आरबीआई जो है बैंकों को कर्ज देता है, लोन देता है। इसे प्राइम इंटरेस्ट रेट भी कहा जाता है इकोनॉमिक्स के अंदर। और रेपो रेट बढ़ने पर भी सभी तरह के कर्ज जो है वो महंगे हो जाते हैं। मतलब जब रेपो रेट आरबीआई बढ़ाता है तो जितने भी लोन हैं वो एक्सपेंसिव हो जाते हैं रेपो रेट के बढ़ते ही। लेकिन जब एक तरह से ये जो इफेक्ट है ये इंडिया में हम देख सकते हैं। मतलब अगर अब आपको आरबीआई प्राइम इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है तो इसका असर केवल भारत तक सीमित है, लोन जो है वो भारत में महंगे होंगे। तो रेपो रेट जब बढ़ेगी तो इसका इफेक्ट रहेगा सिर्फ भारत में। लेकिन यहाँ पर जब यूएसए ऐसा करता है, मतलब यूएस का जो फेडरल रिजर्व ब्याज दरों में बढ़ोतरी करता है, तो दुनिया भर में एक तरह से हाहाकार मच जाता है। यहाँ पर एक तरह से काफ़ी बड़ा शोर शराबा हमें देखने को मिलता है पूरे वर्ल्ड में। और वैसे भी दुनिया भर के समाचार पत्र यूएस के फेडरल की बैठक जब भी होती है तब से ही बहुत पहले से ब्याज दरों में संभावित जो बदलाव है उसकी अटकलें जो है वो लगाने लगते हैं बहुत पहले से। और कहा जाता है कि इसमें कुछ ना कुछ चेंज आएगा और उसके चेंज आने से दुनिया के बहुत से डेवलपिंग कंट्रीज इफेक्ट होंगे, भारत भी इफेक्टिव होगा। अमेरिका में जो डेमोक्रेटिक सरकार है उसके नेतृत्व में अमेरिकी फेडरल रिजर्व बैंक ने 28 वर्षों में ब्याज दरों में सबसे बड़ी वृद्धि की है। और यहाँ पर सरप्राइजिंगली जो हैरानी की बात है वो ये है, जब पिछली बार 1994 में बढ़ोतरी देखी गई थी वो भी 0.75 परसेंटेज की थी। उस समय भी अमेरिका में डेमोक्रेट्स की ही सरकार थी और उस समय हम बात करें तो बिल, बिल जो क्लिंटन है वो प्रेसिडेंट थे यूएसए के। अब दरअसल यूएसए सेंट्रल बैंक ने महंगाई पर काबू करने के लिए इतनी बड़ी बढ़ोतरी की है, ऐसा कहा जा रहा है। और देखिए वैसे भी एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये भी है कि यूएसए के अंदर जो इन्फ्लेशन है काफ़ी ज़्यादा हाई है उसके इतिहास की यदि हम बात करें तो। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं कि इस ग्राफ में पर्टिकुलरली मेंशन किया गया है कि 2012 के बाद में या फिर एक तरह से कुछ सालों के अंदर जो इन्फ्लेशन का एक रेट है, जो ग्राफ है, वो किस तरह से यूएसए में बढ़ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे कम ये हमें एक तरह से 2021 के बाद में देखने को मिला था, लेकिन अब 2022 के मई में ये 8.57% के आसपास पहुंच चुका है, जो कि यूएसए के इतिहास में सबसे ज़्यादा आप मान सकते हैं। तो 40 साल के बाद में सबसे बड़ा इन्फ्लेशन रेट हमें इस यूएसए में देखने को मिला है मई महीने में 2022 में। अब देखिए इसको और समझने की ज़रूरत है यदि हमें इसके ऊपर कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी चाहिए तो। अब देखिए अमेरिका ने ब्याज दरों में सेवन मतलब पॉइंट सेवन फाइव बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी की है, काफ़ी छोटी बढ़ोतरी है, लेकिन इस वृद्धि के कारण भारत और उभरती अर्थव्यवस्थाओं में कई समस्या देखने को मिलेगी। इंडिया की बात नहीं कर रहे हैं हम, इंडिया के साथ साथ और भी डेवलपिंग कंट्रीज में ऐसा होने वाला है। अब देखिए इससे क्या होगा, विदेशी जो निवेशक है मतलब जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं वो अपना रुपया जो है वो वापस खींच लेंगे और डॉलर के मुकाबले रुपया जो है वो नीचे चला जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट रीजन ये है। और दुनिया के सबसे बड़े बैंकों द्वारा मौजूद जो इन्फ्लेशन ये प्रेशर है उस उसकी वजह से ये जो चालू खाता है वो घाटे में चला जाएगा और मुद्रा मूल्यह्रास, एक तरह से ये मान सकते हैं कि जो गिरावट है, जो रुपयों में गिरावट है और उसके साथ साथ जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसमें वृद्धि हो जाएगी। अब इससे क्या होगा कि अंतर्राष्ट्रीय फंड जो होंगे वो भारत जैसी जोखिम भरी और उभरती हुई बाजार परिसंपत्तियों से अपने निवेश को जोखिम में नहीं डाल सकेंगे। मतलब एक तरह से रुपया जब नीचे जाएगा तो कोई भी जो फॉरेन इन्वेस्टर है वो रुपये में पैसा इन्वेस्ट नहीं करेगा और इस वजह से इसका इफेक्ट हमें हमारे देश में देखने को मिलेगा। और वैसे भी देखिए जब भी अमेरिका में महंगाई बढ़ती है तो डॉलर की स्थिति काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाती है। वैसे तो दुनिया वैसे तो भारत जो है दुनिया का एक उभरता हुआ और सबसे तेज़ी से बढ़ता हुआ बाजार है, मार्केट है, लेकिन उसके बाद भी डॉलर की मौजूदा स्थिति रुपए के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा मजबूत देखी जा रही है। अब देखिए अमेरिका में इन्फ्लेशन मई में 8.6% के साथ रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच चुका है, जो दिसंबर 1981 के बाद में इतिहास में पहली बार है, जिसकी वजह से फेडरल रिजर्व बैंक ने खुद को और अधिक आक्रामक बना लिया है। मतलब इस वजह से ही ये जो रेपो रेट है ये बढ़ाई जा रही है। और व्यापार जगत में वैसे भी देखिए एक कहावत ये भी है कि जब अमेरिका के छींकने पर दुनिया को सर्दी लग जाती है, मतलब अमेरिका में जब कोई इकोनॉमिकली फाइनेंशियली चेंज होता है तो उसका पूरे वर्ल्ड पर इफेक्ट पड़ता है।
वैसे भी इन्फ्लेशन के काफ़ी इंपॉर्टेंट रीज़न हमारे सामने हैं यूएसए के, जैसे अमेरिका ने रशिया पर सैंक्शंस लगाए हैं, रशिया यूक्रेन वार भी एक रीज़न है, कोरोना वायरस भी एक रीज़न है, उसके अलावा शेयर मार्केट में गिरावट भी एक रीज़न है। तो वैसे तो प्राइमरली काफ़ी बड़े बड़े जो रीज़न है इन्फ्लेशन के हमें हमें पता भी है। और ये जो रीज़न है दरअसल ये केवल अमेरिका पर, भारत पर ही लागू नहीं होते, ये सब देशों पर लागू होते हैं। सब देशों पर रशिया यूक्रेन वार का इफेक्ट है, सब पर कोरोना का इफेक्ट है, सभी देशों के जो शेयर मार्केट हैं उनमें काफ़ी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो जो प्राइमरली और एक तरह से जो एब्स्ट्रैक्ट जो रीज़न है वो हमारे सामने है, लेकिन फिर भी 1981 के बाद में इतनी महंगाई अमेरिका में पहली बार हमें देखने को मिली है, जो 8.6% से भी ज़्यादा अब पहुंच चुकी है मई 2022 के महीने में। तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ आप मान सकते हैं। अब देखिए, अमेरिका में ब्याज दरें कम होने के कारण निवेशक जो है वहाँ से कर्ज लेते हैं और अच्छा रिटर्न पाने के लिए भारत जैसे उभरते बाजारों में निवेश करते हैं। अब इसी को एक तरह से आप ये मान सकते हैं, इसी को इकोनॉमिकली टर्म में कैरी ट्रेड कहा जाता है। कैरी ट्रेड कई बार क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि कैरी ट्रेड क्या होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कैरी ट्रेड है वो कुछ इस तरह की परिभाषा है। अब देखिए, इस कैरी ट्रेड होने के कारण जब अमेरिका में ब्याज दरें कम रहती है तो एफपीआई, एफपीआई का पूरा नाम क्या है? एफपीआई का पूरा नाम है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। तो एफपीआई निवेशक के रूप में उभरते बाजार में धन का एक बड़ा प्रवाह होता है और इससे शेयर बाजार को मजबूती मिलती है, लेकिन ये सिर्फ अमेरिका में होता है। और हम पिछले कई महीनों से देख भी रहे हैं कि विदेशी निवेशक भारतीय बाजारों से लगातार बिकवाली कर रहे हैं या इनका जो इनफ्लो है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो रहा है इंडियन मार्केट के अंदर। और उच्च ब्याज दर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हाई है, इस वजह से विदेशी निवेशक के लिए जो रिटर्न है वो कम होता है और वे डॉलर जैसे अन्य विकल्पों को देखते हैं, अल्टरनेटिव्स उनके सामने सबसे ज़्यादा निकल जाते हैं उस टाइम पे। तो इसी वजह से वो अपना पैसा निकालना शुरू कर देते हैं। और अमेरिका में ब्याज दरों में वृद्धि के रूप में अमेरिका और भारत सरकार के जो बॉन्ड है उसके बीच में जो अंतर है अब काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है। और इसी वजह से यहाँ पर अमेरिका में ब्याज जब दरें बढ़ती हैं तो भारत पर इसका असर हम कई पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हैं। पहला तो शेयर बाज़ारों में हमें गिरावट देखने को मिलेगी, वो दिख भी रही है, और जो भारतीय बाज़ारों में फॉरेन इन्वेस्टर हैं इनकी निकासी हो जाएगी, मतलब ये अपना पैसा वापस खींच लेंगे और अमेरिका और भारत के बीच में बॉन्ड का अंतर बढ़ जाएगा और भारत सहित दुनिया भर के देशों पर जो ब्याज दरें हैं उनका दबाव बढ़ेगा। इसी के साथ साथ डॉलर जो है मजबूत हो जाएगा और ये केवल रुपयों से मजबूत नहीं होगा, ये जितने भी येन या फिर यूरो जितने भी करेंसी है सबसे डॉलर ज़्यादा मजबूत हो जाएगा और इस वजह से अदर कंट्रीज़ की और साथ ही साथ रुपए की जो वैल्यू है वो कम हो जाएगी और महंगाई में भी इजाफा हो जाएगा। इसी के साथ साथ यदि हम आरबीआई के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें इस पर्टिकुलर न्यूज़ को, तो भारत में भी आरबीआई को ब्याज दरों में वृद्धि करनी पड़ती है ताकि भारतीय बॉन्ड बाजार से जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है उसकी निकासी ना हो, और इसी तरह दुनिया की अन्य अर्थव्यवस्थाएं भी ब्याज में दरें बढ़ा देती है। ये रीज़न आप मान सकते हैं कि ब्याज दरें क्यों बढ़ जाती है अमेरिका में जब फेडरल रिजर्व बैंक अपने रेट को हाइक करता है तो। और वैसे भी अमेरिका में जो मुद्रास्फीति है, जो इन्फ्लेशन है, वर्तमान में 40 वर्षों में सबसे अधिक दर पर पहुंच चुका है। तो पूरे वीडियो का जो एक सारांश है वो आप इस, इस पर्टिकुलर पीपीटी में देख सकते हैं। तो 40 वर्षों में जो महंगाई है सबसे ज़्यादा है और मई महीने में अमेरिका में महंगाई जो दर है वो 8.60% तक दर्ज की गई है। और फेडरल रिजर्व केवल इन्फ्लेशन की जांच के लिए प्रमुख ब्याज दरों में वृद्धि का निर्णय ले रहा है। दरअसल देखिए, ब्याज दरें बढ़ने से कर्ज महंगा हो जाता है और इससे लोगों का खर्चा कम होता है। ऐसे में मांग कम हो जाती है और वस्तुओं की कीमतें जो है वो गिरने लगती हैं। दूसरी ओर अगर यूएस फेड जो है वो इन्फ्लेशन पर अंकुश लगाने के लिए ब्याज दरें बढ़ाता है तो वो एक तरह से अपने डॉलर को मजबूत करता है। अब इससे क्या होगा, इससे रुपए की जो मूल्य है वो कमज़ोर होने लगेगा और, और भारत सरकार को कच्चे तेल जैसे जो उत्पाद है, जो गुड्स एंड सर्विसेज हैं, उनकी अधिक कीमत चुकानी पड़ेगी। इसी के कारण इसका जो रिजल्ट है वो ये होगा कि पेट्रोल और डीजल की कीमतों पर वृद्धि होगी और देश में इन्फ्लेशन बढ़ेगा। और पेट्रोल डीजल ही एक पॉइंट नहीं है, यहाँ पर एक तरह से इन्फ्लेशन की बाहर आ जाएगी, भारत में ही नहीं पूरे वर्ल्ड में। तो ये यहाँ पर एक तरह से मॉरल आप समझ सकते हैं कि यूएस के फेडरल रिजर्व में चेंज है, इसी वजह से इसका जो इफेक्ट है फाइनेंशियली पूरे ग्लोबली अक्रॉस द वर्ल्ड हमें देखने को मिलता है। तो ये है हमारे पास में पूरी न्यूज़ यूएसए को लेकर। साथ ही एक चीज़ आप जरूर ध्यान रखिएगा, adda247 आपके लिए लेके आया है all India scholarship test for the UPSC 23 and 24, जहां पर यदि आप जीतते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे अच्छे कोर्सेज जो है उनका एनरोलमेंट फ्री में मिलेगा। फिर चाहे वो महापैक हो, फाउंडेशन बैच हो या फिर कंप्लीट वीडियो कोर्स हो। तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, रजिस्टर कीजिए और 18 और 19 जून को ये जो टेस्ट है इसे ज़रूर दीजिए। आप चाहे किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, जो भी सेंट्रल लेवल की एग्जाम है उसके तहत आप ये जो स्कॉलरशिप टेस्ट है ये दे सकते हैं। आपको प्रिपरेशन कितनी है आपकी वो आपको ज़रूर पता चल जाएगा और यदि आप जीत जाते हैं तो आपको अच्छी प्राइस भी यहाँ पर मिलने वाली है। तो टेस्ट देना बिल्कुल भी ना भूलें, जिसका नाम है ऑल इंडिया स्कॉलरशिप टेस्ट, जो ऑर्गेनाइज हो रहा है adda247 की तरफ से। साथ ही यदि आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं for the focus of 23 and 24, तो प्री प्लस मेंस के लिए कंप्लीट फाउंडेशन बैच गुरुकुल जो है वो लॉन्च हो चुका है। 900 घंटे की इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस के साथ में, जिसमें prelims, mains, test series, C SAT सब कुछ आपको मिलेगा। एक तरह से सिलेक्शन ओरिएंटेड अप्रोच के साथ में तैयारी करवाई जाएगी और इतने कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट और इतने अच्छे टीचर शायद कहीं देखने को ना मिले। और आप यहाँ पर UPSC 75 जो कोड है उसे यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे आपको 75% का ऑफ मिलेगा, या फिर इन नंबरों पर भी कॉल कर सकते हैं फॉर द मोर इन्फॉर्मेशन।
और यूपीएससी के साथ साथ यदि आप स्टेट पीसीएस की भी तैयारी करना चाहते हो तो संकल्प, चाणक्य, अटल, अभिमान, बहुत से स्टेट पीसीएस के जो कोर्सेज हैं वो अवेलेबल है अड्डा 247 की एप्लीकेशन पे, बहुत ही कम प्राइस में, तो आप इनको एनरोल कर सकते हैं। फिर चाहे आप यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, बीपीएससी की तैयारी कर रहे हो, यूके पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, या फिर हरियाणा पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, आरपीएससी की तैयारी कर रहे हो, सभी के लिए बहुत से इंपॉर्टेंट जो कोर्सेज है वो अवेलेबल हैं अड्डा 247 एप्लीकेशन पे। तो अड्डा 247 एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कीजिए और यहाँ पर जो कोर्सेज अवेलेबल हैं बहुत ही कम प्राइस में, उनको आप एनरोल कर सकते हैं। और साथ ही अड्डा 247 का एप्लीकेशन तो खैर आपको डाउनलोड करना ही है, जहां पर यूट्यूब चैनल जो है आपको सब्सक्राइब करना है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। सब्सक्राइब कीजिए अड्डा 247 यूपीएससी चैनल को और लाइक शेयर और ना बिल्कुल भी ना भूलें। ये था इस वीडियो में, आपको ज़रूर कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।